हाय हेलो नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? पहले तो आप सबका फिर से शुक्रिया कि आप लोग मुझे इतना सपोर्ट कर रहे हैं। आपका एक एक कमेंट मेरे लिए क्या मैटर करता है ना, मैं आपको बता नहीं सकती। वो एक एक कमेंट मुझे ऐसा लगता है कि उसको जवाब मिल रहा है। तो आ, मैंने सुबह वीडियो अपलोड कर दिया था और उस पर मैंने आपको बोला था कि मैं आपको वीडियो सुनवाती हूँ जिसमें वो कबूल कर रही है कि हाँ मैं बातें करती थी। आ, और मैंने उसमें एक चीज़ और मेंशन की थी जो मैंने कैप्शन भी डाला है कि ये औरत कोई ना कोई नई गेम ज़रूर खेलेगी। तो भाई हम इसको बहुत अच्छे से जान चुके हैं और मैं समझ गई। तो इसने गेम खेल दी है। गेम क्या खेली है? वहाँ पे सीएम विंडो में जब हमारा कंप्लेन जाता है डीएसपी ऑफ़िस में तो ये वहाँ पे रिटर्न में दे के आती है कि मैं नहीं आऊँगी। और उसके बाद हमारा आपस में ये होता है कि पाँच बजे कपड़े लेने आएगी मम्मी के यहाँ पे, वो लेके चली जाएगी। तो मैंने यहाँ ये भी बताया था कि कपड़े लेने नहीं आई है, क्यों नहीं आई है वो हमें नहीं पता, लेकिन इसके मन में, इसके दिमाग में कोई ना कोई गेम चल रही है। तो गेम ऐसे है कि आज मम्मी के पास बैठी थी मैं शाम को, मासी जी भी आए हुए थे और मतलब कॉल ना मम्मी के आगे ही आया तो मुझे मम्मी को बताना पड़ा। कॉल आया था महिला सेल से। तो महिला थाने से कॉल आता है तो वो कह रहे हैं कि आप सुदेश बजाज के यहाँ से बोल रहे हो? तो मैंने कहा हाँ जी, मैं उनकी बेटी बोल रही हूँ, बताइए। उन्होंने कहा मैं महिला थाना से बोल रही हूँ और आपके खिलाफ कंप्लेन आई है। आप फ़ोन की आवाज़ भी सुन रहे होंगे, आज मम्मी मेरे घर पे आई हैं और मैं आपको रीज़न बता रही हूँ। तो वहाँ से आता है कि आपके खिलाफ कंप्लेन आई है। तो मुझे ना लिटरली आप मानोगे नहीं, या तो हम रो रो के और भाग भाग के इतने स्ट्रांग बन चुके हैं, मुझे हँसी आ गई। मैं हंस रही थी और मेरी माँ का चेहरा देखने लायक था, मेरे पास उस टाइम वो नहीं था कि मैं वीडियो बनाऊँ। और मम्मी थोड़ी सी शाय भी है, वो कैमरा के आगे आती नहीं है, मैं आपको बताऊँगी। तो मुझे लिटरली हँसी आ रही थी, वो कह रही हैं कि आपके खिलाफ कंप्लेन है, आप मंडे को आ जाना। तो मैंने कहा मैम कंप्लेन क्या है? अरे उन्होंने बोला आपको आना पड़ेगा। तो मैंने कहा मैम आप कंप्लेन बता दो एक बार। उन्होंने हम तीनों सिस्टर्स के नाम बता दिए, Indu, Kanchan, Anjana, wife of wife of wife of और सुदेश बजाज। तो मैंने कहा मैम अब आप मुझे कंप्लेन तो बता दीजिए कि हमारी कंप्लेन क्या आई है। आप सोच भी नहीं सकते कि हमारे खिलाफ क्या कंप्लेन गई होगी। हमारे खिलाफ कंप्लेन गई है दहेज मांगने की, कि हम उससे दहेज मांगते हैं। मुझे बताते हुए भी हँसी आ रही है, मतलब कि कोई इतना बदतमीज, इतना बेवकूफ़ कैसे हो सकता है जिसकी वीडियोस यूट्यूब पर डल चुकी हैं, जिसकी वीडियोस हमारे पास पास हैं कि वो हमसे पैसे मांग रही है, वो हमारे खिलाफ जाके वहाँ पे कंप्लेन दे रही है कि उसकी तीनों नंदे और उसकी सास उससे दहेज मांगने के लिए उसको टॉर्चर करती है, मारपीट करती है। भाई साहब, मतलब या तो आप समझ सकते हैं कि हम लोग इतने सदमे में जाते जा रहे हैं कि हमें पता नहीं कि सिचुएशन पे कैसे रिएक्ट करना है, हंसना है या रोना, लेकिन लिटरली मुझे बड़ी हँसी आ रही है।
अब वहाँ जाके मुझे नहीं पता कि क्या होगा। अच्छा हम तो इतने स्ट्रांग हो गए कि हम हँसते हैं। मम्मी की कंडीशन है ना, ये सब देखते ही जो होती है ना, वो बर्दाश्त नहीं होती है। मम्मी ने वही रोना शुरू कर दिया कि मुझे फिर से उसकी शक्ल देखनी पड़ेगी, मेरे को फिर से वहाँ जाना पड़ेगा। मैं नहीं जाना चाहती। मम्मी को मैं ऊपर से कहती हूँ कि मम्मी, हम खड़े हैं, आपको तो खुश होना चाहिए कि लोगों के आगे तो कोई नहीं होता, उनकी पूरी उम्र गुजर जाती है जेलों में, कोर्ट कचहरियों में। आप सही हो, आपके आगे तो आपकी तीन तीन बेटियाँ खड़ी हैं। तो ऊपर से मासी जी कहती हैं, तेरा शेरों जैसा तो बेटा खड़ा है। आई मतलब मैं बता नहीं सकती कि जब मेरी मासी ने मेरे लिए वर्डिंग बोली ना, मैं रोने लग गई हँसते हँसते कि मतलब मेरे को एहसास ही नहीं हो रहा कि मैं सच में उनके बेटे की भूमिका निभा रही हूँ या मैं हो गई हूँ ऐसी। अब मुझे हर कोई कह रहा है कि तू उसकी बेटी नहीं बेटा। अब तो मेरी हिम्मत है ना इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि मैं आपको बता नहीं सकती। भाई मैं अब मेरी माँ को इंसाफ दिला के रहूँगी। अच्छा उसने मेरे पे ये इल्ज़ाम लगा दिया हम सब पे। एक तो दहेज का जब होता है ना कंप्लेन होती है तो सात साल के अंदर अंदर हो जाती है। तो दूसरा, पति तेरा अभी अभी गया है। आज से पहले तूने कभी कोई कंप्लेन ही नहीं कराई दस सालों में कि तुझसे कोई दहेज मांग रहा है। तीसरा, हमारे पास प्रूफ है कि पैसे तुम लोग मांग रहे हो हमसे, तुम हमें टॉर्चर कर रहे हो। ये जो सारे हथकंडे तू मम्मी के पास इस घर में आने के लिए कर रही है ना, ये सब बेकार है। माँ को तेरे आसपास तो मैं नहीं रहने दे सकती हूँ। सेफ़ ही नहीं है। चार चार पाँच पाँच औरतें गली में चक्कर काट रही हो मतलब क्या सड़क गए हो क्या तुम लोग? पागल हो गए हो क्या? और दूसरी बात मैं आपको बता दूँ, मैं बात करते करते ना भूल जाती हूँ और मैं भूल भी गई हूँ शायद। हाँ मेरे को इसकी कंप्लेन से फ़र्क नहीं पड़ रहा है, मैं मैं वीडियो बना रही थी, वीडियो बनाते बनाते डॉल बीच में आ गई, मम्मी भी आई हुई है, आज आपको मम्मी से भी मिलवाऊँगी। तो मम्मी घबरा गई, मम्मी की वही तबीयत डाउन हो गई, मम्मी भी आई हुई है। आ, मम्मी की तबीयत वो सब सुनते ही खराब हो गई, मम्मी को घबराहट होने लगी, मम्मी कहती मैं तो नहीं सो पाऊँगी। मम्मी नहीं सोई है, मम्मी आ गई है। तो आज है सैटरडे, संडे छोड़ के। आ, तो मैं आपको बता रही थी कि ये सब सुन के ना मैं तो भाई इतनी स्ट्रांग हो चुकी हूँ, मुझे लग रहा है कि मेरे को अब इन सब चीज़ों का कोई फर्क नहीं पड़ता। हो सकता है मेरे को कोई जेल भी भेज देना तो भी मैं बड़े हँसते हँसते जाऊँगी, मेरी माँ के लिए जाऊँगी। भाई तू नोटों के टुकड़ों के लिए मर रही है, मैं मेरी माँ के लिए मर रही हूँ। तो तू सोच तेरा लेवल कहाँ है और मेरा लेवल कहाँ है। अच्छा मुझे बात याद आ गई जो मैं भूल गई थी। मैडम जी को जेलसी हो गई है कि मैडम के वीडियोस यूट्यूब पे जा रहे हैं, मैडम पगला गई हैं, मैडम इधर उधर से वीडियोस इकट्ठे कर रही हैं। मैडम आप कहीं भी घूमो, हमें क्या, कहीं भी जाओ, हमारा पेंडा छोड़ दो बस। और नहीं छोड़ोगे तो वो आपको भी पता है कि एंड क्या होने वाला है। जो आपके बड़े बड़े नोटों की डिमांड है ना, वो पूरी नहीं होने वाली है। आप ऐसे ही धक्के खाओगे। धक्के हम भी खा रहे हैं, धक्के आप भी खाओगे। अच्छा हम धक्के कैसे खा रहे हैं? पहले ये सीनियर्स, पहले हम लोग भाई की डेथ के बाद जब जाके जब हमारा माथा ठनका इस तुच्छ औरत की हरकतें देख के, एसपी ऑफिस, कोर्ट, पता नहीं कहाँ कहाँ पे हम लोग नहीं गए।
उसके बाद महारानी के ड्रामे शुरू हो गए तो सीएम विंडो, पंचायत अच्छा फिर इसने कंप्लेन कराई हमारे, नहीं, DSP office, SP office, senior citizen cell, फिर हमारे ही पड़ोस की एक चौकी में जाके कंप्लेन करके आई। अभी रात के नौ बज रहे हैं और मैं वीडियो बना रही हूँ, मैं नाइट सूट में हूँ, मैं आपको बता रही हूँ। मम्मी साथ में मैं मम्मी से भी आपको मिलवाऊँगी। तो आ, हमारे पास वाले मोहल्ले में जो भी पास का चौकी पड़ती है वहाँ पे भी मैडम जा आई है। और अब मैडम के पास ऑप्शन नहीं बचा था। लॉयर हायर करने के पैसे नहीं है क्या भेजूं? तो मैडम अब लास्ट ऑप्शन महिला सेल में पहुँच गई हैं। महिला सेल में क्या ड्रामा होने वाला है? महिला सेल में दहेज का आरोप लगा है हम पे, वहाँ पे तो ये झूठी प्रूफ हो जाएगी। आज तीनों बहनों का नाम दिया है तो अब हम तीनों ही आएँगी। और दूसरा, मैडम जी मुद्दा उठाएँगी वीडियोस का। तो मैडम जी, ये मेरा पर्सनल यूट्यूब चैनल है, मेरा हक है, मेरे को जो बात गलत लग रही है मैं वो शेयर कर सकती हूँ। आप कहीं मर्जी धक्के खाइए, धक्के क्या, आप मुँह मारिए, जगह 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 मुँह मारो, आपके हाथ में कुछ नहीं आने वाला। इसका एक और हथकंडा मैं आपको बताऊँ, वहाँ पे ये कहती है कि मेरे पति की डेथ हो गई थी और ये लोग मुझसे काम करा रहे थे, मैं वहाँ नौकर बन के काम कर रही थी। कितनी भोली है ना तू मनीषा, तेरे पति की डेथ हो गई और हम तुझे टॉर्चर करके काम करवा रहे थे, है ना? तेरी हरकतें देख के कि जो औरत फोनों पे लगी रह सकती है तो वो हमारे साथ काम क्यों नहीं करा सकती? काम करने के बारे में हम भाग रहे हैं आदमियों की तरह, हम तीनों बहनें लगी हुई हैं, हमारे रिश्तेदार लगे हुए हैं। आप मैडम जी अपने फोन चलाएँगी तो वो तो पॉसिबल नहीं है ना। जहाँ इंसान खाता है वहाँ काम करना पड़ता है, तो आप काम करने का एहसान हम पे मत दिखाओ। और दूसरी बात, दहेज मांगने का तो मेरे घर आके चेक कर लियो, भगवान की दया है, मेहनत की कमाई है, अच्छे से खा रही हूँ, संतुष्टि से खा रही हूँ और अपनी माँ को भी खिला सकती हूँ। इतना है मुझमें कि मेरी माँ को भी बिठा के खिला सकती हूँ। तो आपको बहुत ज़रूरी अपडेट देनी थी, रात को नौ बजे आके मैंने ये वीडियो बनाया है, कोई फिल्टर नहीं है, कुछ भी नहीं है, इसमें कोई एडिटिंग नहीं करूँगी, एज इट इज़ इसको डालने वाली हूँ। और फिर मैं आपको आज मम्मी से भी मिलवाती हूँ, आ जाओ। यहाँ पे अभी आज मेरे मेकअप्स थे तो मैंने मेकअप्स का सारा सेटअप था, मम्मी को लेने चली गई तो मेरे को लगा कि सुबह समेटूंगी क्योंकि कल छुट्टी है। तो यहाँ पे डॉल क्या बना रहे हो?
पिज्जा।
ब्रेड पिज़्ज़ा बन रहा है नानी के लिए, है ना?
मेरे लिए भी है।
हाँ वो आपके लिए तो है ही। आ जाओ, अब आपको मम्मी से मिलाती है हमारी टुक्की। मम्मी कैमरा शाय हैं तो मैं कैमरा लेके ऐसे बोलूँगी नहीं, बस चुपचाप दिखा दूँगी।
ਕਿੱਥੇ ਮਨ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਨਾ ਘਰ ਨਾ ਬਾਹਰ ਪਾਗਲ ਥੀ ਵਦਾ ਬੰਦਾ।
ऐसे क्या हो जाएगा, टेंशन लगाने से होगा क्या? आपको कुछ होएगा फिर हम कहाँ जाएँगे?
तो हम तीनों बहनें और मम्मी जा रही हैं। भाई की डेथ को सिर्फ और सिर्फ छः महीने हुए हैं। ये भूल गई है कि उसके बेटे, उसके पति का इलाज सब बहनों ने मिलके, बड़े जिया जी ने मिलके, मासी ने, मामा ने, जिनसे जितनी हो सकी सबने पैसे इकट्ठे करके उसके पति का इलाज कराया है। वो लेडी आज हम पे दहेज मांगने का आरोप कर रही है। तो आपकी बहन इंदु बजाज अगर जेल ना गई <laughs> दहेज मांगने के आरोप में तो जल्दी आपसे मिलूंगी और आपको अपडेट दूंगी कि वहाँ पे क्या हुआ। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट व्लॉग में। Till then bye bye, take care. Once again इतना सारा प्यार देने के लिए ना शुक्रिया। मेरे को सच में ऐसा लगने लगा कि मेरे यूट्यूब पे भी अब फैमिली बन रही है, तो मैं अपडेट आपसे शेयर करती रहूंगी। सिर्फ सपोर्ट करते रहना, मतलब आप लोगों का एक एक कमेंट भी ना मेरे को ऐसा लगता है कि कोई आप पास आके ना मेरे को मेरी पीठ थपथपा रहा है कि भाई लगी रह तू, तू माँ के लिए कुछ भी कर सकती है और मैं करके दिखाऊंगी। और जो लोग कह रहे हैं माँ का ध्यान रखना, बिल्कुल माँ का ध्यान रखेंगे हम तीनों बहनें। डोल आई है, तीनों बहनें माँ की हर संभव कोशिश कर रहे हैं कि हम उनको बिल्कुल इस इन, इस माहौल से अलग रखें, लेकिन प्रेयर करना कि इस औरत से छुटकारा जल्दी हो जाए। चलो मिलते हैं आपसे, बाय बाय, टेक केयर।